डॉक्टर साहब, मैंने रिसेंटली अपने अकल की दाढ़ की सर्जरी कराई है, यानी कि नीचे के अकल की दाढ़ की सर्जरी कराने के बाद मुझे होठ में सुन लगने लगा है और ज़ुबान में सुन लगने लगा है। मैं इससे बहुत परेशान हूँ। नमस्कार, मेरा नाम है Dr Rudra Mohan और Oral Health Channel के माध्यम से आज हम बात करेंगे कि Wisdom tooth surgery के बाद, specially lower wisdom tooth surgery के बाद होठ में सुन या ज़ुबान में सुन क्यों लगता है। तो शुरू करें। तो मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आते हैं जो मेरे एक्सट्रैक्शन वाले वीडियोस हैं, स्पेशली Wisdom tooth surgery वाले वीडियोस हैं, उस पर बहुत सारे लोगों ने ये कमेंट किया है कि मैंने अपने लोअर Wisdom tooth surgery की आ, उसके करवाने के बाद जो है वहाँ पे जो है मुझे काफ़ी दिन तक जो है पैरास्थीसिया रहा है, वहाँ पे जो है टिंगलिंग सेंसेशन रही है और वहाँ पे सुन रहता है और मैं बहुत परेशान हूँ क्योंकि मुझे कुछ पता नहीं चल रहा है। देखिए, बिफोर स्टार्टिंग द कॉन्वर्सेशन मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। तीन टाइप की सेंसेशंस होती हैं नर्व्स में। एक होता है एनेस्थीसिया। एनेस्थीसिया का मतलब है कि आपको कुछ भी फील नहीं हो रहा है, बिल्कुल हल्का भी पता नहीं चल रहा है, पेन तो बिल्कुल भी नहीं पता चलता है, हीट भी नहीं पता चलती, हो सकता है टच पता चले। फिर हम बात करते हैं डिसएस्थीसिया। डिसएस्थीसिया का मतलब है कोई भी एक ऑल्टर्ड सेंसेशन हो नॉर्मल सेंसेशन के बजाय, तो उसको हम बोलते हैं डिसएस्थीसिया। यूजुअली ये पेन के टाइप भी हो सकता है। और तीसरा होता है paresthesia. Paresthesia को हम एक नमिंग सेंसेशन, एक टिंगलिंग सेंसेशन बोल सकते हैं। अगर एक सिंपल से आ, सरल भाषा में बात करूं तो paresthesia का मतलब है जिस नस में आपको ये paresthesia हो रहा है वहां पे आपको लग रहा होगा कि वहां ऐसे हल्की हल्की चींटी चल रही है, तो ये चीज़ होती है paresthesia. और paresthesia बहुत बार जो है जब हम अकल की दाढ़ की सर्जरी कराते हैं, स्पेशली जब सर्जरी लंबी होती है, कॉम्प्लिकेटेड होती है, बहुत बार जो है ये परसिस्ट कर जाती है। एनेस्थीसिया वेयर ऑफ करने के बाद भी आपको थोड़ा थोड़ा paresthesia लगता है। अब इससे मैं पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसके कारण जाने से पहले थोड़ी एनाटॉमी की बात करते हैं कि आपकी एक मैंडिबुलर नर्व होती है जो आपके यहाँ पे आपके इसको वो करती है, क्या कहते हैं, सप्लाई करती है आपके दांतों को, मसूड़ों को, और उसके अलग अलग ब्रांचेस भी होती हैं। और आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, दो मेन नर्व्स होती हैं जो सेंसेशन और जिसमें paresthesia का सबसे ज़्यादा चांस होता है। एक होती है आपकी इंफीरियर एल्वियोलर नर्व, इसको ब्रेक डाउन करें तो इंफीरियर एल्वियोलर नर्व, इंफीरियर मतलब निचली, एल्वियोलर मतलब हड्डी और नर्व मतलब नस। और दूसरी होती है लिंगुअल नर्व। लिंगुअल का मतलब होता है लैटिन में टंग, ठीक है, तो एक तरीके से जो आपके टंग को सप्लाई करती है।
अब बात करते हैं पैरास्थीसिया इंफीरियर एल्वियोलर नर्व के सिम्टम्स में क्या होता है। आपको यहाँ पे सुन लगने लगता है, यहाँ पे ऐसे करके एक सुन वाली फीलिंग आती है। एट द सेम टाइम आपको जो है पैरास्थीसिया लगता है कि यहाँ पे आपको ऐसा लग रहा है कि चींटी चल रही है। दूसरी चीज़, लिंगुअल नर्व जब होता है, लिंगुअल नर्व में जब इंजरी होती है तब आपको ऑल्टरेशन ऑफ टेस्ट नहीं होता है, लेकिन वहां पे आपको एक अलग टाइप की नमनेस या सेंसेशन लगती है। एक सिंपल सी बात मैं बताना चाहता हूँ, जब भी लिंगुअल नर्व या इंफीरियर एल्वियोलर नर्व को डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इंजरी होती है तभी पोस्ट ऑपरेटिवली ये चीज़ें होती हैं, ये कॉम्प्लिकेशंस अराइज करती हैं। इसकी परसेंटेज ज़्यादा नहीं होती है, बट जो होती है, जिन लोगों को ये प्रॉब्लम से जाना पड़ता है, जूझना पड़ता है, उनके साथ ही काफ़ी हैरोइंग होता है। इंफीरियर एल्वियोलर नर्व इंजरी कहते हैं और इसको हम बोलते हैं लिंगुअल नर्व इंजरी। तो ये है इसकी परसेंटेजेस। अब मैं बताता हूं कि अब इसके कारण क्या-क्या होते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है केस सिलेक्शन। बहुत बार जो है आपकी अकल की दाढ़ वो हड्डी में बिल्कुल दबी पड़ी हुई होती है और उसके लिए हमें सर्जिकल एक्सट्रैक्शन करना पड़ता है। सर्जिकल एक्सट्रैक्शन के लिए हमें एक फ्लैप रेस करना पड़ता है। फ्लैप का मतलब होता है कि हमें एक इंसिजन, एक चीरा डाल के जो है मसूड़ों को खोलना होता है और डिपेंडिंग अपॉन कि आपका दांत कैसा है उसके हिसाब से जो है हमें या तो सर्जिकल तरीके से हमें वहां की हड्डी आसपास की काटनी पड़ती है ताकि हम उसको निकाल पाएं, वरना बहुत सारे केसेस में हमें दांत को ही काटना पड़ता है भागों में ताकि हम उसको आसानी से निकाल पाएं। अब बात करते हैं इंजरी की। इंजरी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज बताता हूं, होता क्या है यूजुअली अगर हम इंफीरियर एल्वियोलर नर्व ब्लॉक के बारे में बात करें, जो बेसिकली जो इंजरी है वहां की, उसमें बहुत बार जब हम इंफीरियर एल्वियोलर नर्व ब्लॉक देते हैं, कभी कभार ऐसा होता है कि हम जो इंजेक्शन दे रहे होते हैं लोकल एनेस्थीसिया का, वो एग्जैक्टली नर्व शीथ को पियर्स कर जाता है। नर्व शीथ मतलब जो नर्व के ऊपर परत होती है, और वहां से जो है थोड़ी सी नर्व इंजरी डायरेक्ट हो जाती है, जिसकी वजह से वहां पे प्रोफाउंड पैरेस्थीसिया या एनेस्थीसिया होने के चांसेस रहते हैं। इसका मतलब है कि आपका एक्सट्रैक्शन हो भी गया और आप ठीक भी हो गए, बट आपको अभी भी वहां पे जो है नस के लक्षण दिखते हैं, जैसे कि आपको पैरेस्थीसिया मिल रहा है या वहां पे सुन वाली फीलिंग आ रही है या एक टिंगलिंग वाली फीलिंग आ रही है, चींटी चलने वाली फीलिंग आ रही है। अब बात करते हैं जब हम इंट्राऑपरेटली काम कर रहे होते हैं तब बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि अगर केस सिलेक्शन ठीक से नहीं किया होता, या बहुत बार ऐसा होता है कि हड्डी में बहुत ज़्यादा दांत बिल्कुल गड़ा हुआ होता है तो हमें बहुत सारी हड्डी डालनी होती है, जिसकी वजह से हमें बहुत देर तक फ्लैप खोलना रखना पड़ता है। अब सर्जरी अगर बहुत ज़्यादा लंबी चल गई तो वहाँ पे क्या होता है, एक सिंपल रूल है, जितनी ज़्यादा लंबी आपकी सर्जरी चलेगी उतना पोस्ट ऑपरेटिव एडिमा होगा। पोस्ट ऑपरेटिव एडिमा मतलब हम एक तरीके से जब भी कहीं सर्जरी करते हैं वहाँ एक तरीके की मेडिकल चोट पहुंच रही होती है। जब मेडिकल चोट पहुंचती है तो वहां पे ऑब्वियसली स्वेलिंग होगी, और अगर ये सर्जिकल प्रोसीजर बहुत लंबा चल जाता है एंड फॉर what ever reasons जो फ्लैप है वो ठीक से उठाया नहीं गया है, उसमें कोई ऑपरेटर डेफिसिट है कुछ भी है, मैं किसी डॉक्टर के स्किल पे कमेंट नहीं कर सकता, लेकिन फॉर what ever reasons है कि वहां पे जो है पोस्ट ऑपरेटिव एडिमा बहुत ज़्यादा हो गया, तो उससे क्या होता है जब स्वेलिंग ज़्यादा बढ़ जाती है पोस्ट ऑपरेटिवली तो वो नर्व को कंप्रेस कर सकती है।
एक और रीज़न क्या है, अब हम बात करते हैं लिंगुअल नर्व इंजरी के बारे में। लिंगुअल नर्व इंजरी का सिंपल सा फंडा है कि आपकी जो लिंगुअल नर्व है वो आपके जबड़े की हड्डी के अंदर तरफ, इस सतह की तरफ, जो जुबान की तरफ आपकी जो सतह है वहां पे उसके ऊपर चलती है। बहुत बार ऐसा होता है कि वो हड्डी में समाई नहीं होती और हड्डी के ऊपर चल रही होती है। तो जब आप फ्लैप खोलते हैं लिंगुअल साइड से, यानी कि जुबान की साइड से अगर आप फ्लैप खोलते हैं, जिसके लिए बहुत सारे doctors, most of the doctors मना करते हैं क्योंकि हो सकता है फ्लैप खोलते वक्त ही डायरेक्ट लिंगुअल नर्व इंजरी होने के चांसेस हैं। एट द सेम टाइम एक टेक्निक होती है जिसको बहुत कम यूज किया जाता है, जिसको बोलते हैं लिंगुअल स्प्लिट टेक्निक। इसके हमें डिटेल्स में जाना है, उसमें भी जो है बहुत बार जो है हमारी लिंगुअल नर्व इंजरी हो जाती है। अब कौन-कौन से फैक्टर्स डिपेंड करते हैं जिसकी वजह से आपको ये पैरास्थीसिया हो जाए? सिंपल सी बात है कि अगर आपका केस सिलेक्शन ठीक नहीं है, मान लीजिए आपका जो है इंपैक्शन जो है, बहुत सारे टाइप के इंपैक्शन होते हैं, मीजियो एंगुलर होता है यानी कि जो दांत है वो पिछले दांत की तरफ टेढ़ा हो रखा है, डिस्टो एंगुलर मतलब जो पिछले दांत के ऑपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि ऊपर ये चढ़ती वाली हड्डी में जबड़े जो रैमस जिसको बोलते हैं उसकी तरफ बेंड हो रखा है। एक होता है हॉरिजॉन्टल इंपैक्शन जिसमें दांत लेटा हुआ है, और एक नॉर्मल वर्टिकल इंपैक्शन है। अब होता यह है कि बहुत बार जो है जब हमारा मीजियो एंगुलर इंपैक्शन होता है तो वहां पे भी हमें हड्डी काटनी पड़ती है, और डिस्टो एंगुलर इंपैक्शन जो होता है उसमें हमें यहाँ की हड्डी काटनी पड़ती है, जिसकी वजह से वहां पे हो सकता है कि नर्व इंजरी होने के चांसेस हो जाएं। अब होता यह है कि बहुत बार जो है जब हम सर्जरी कर रहे होते हैं, वहां पे जब हम हड्डी काट रहे होते हैं, एक जगह हर जगह आपको सर्जिकल ब्लाइंड स्पॉट जरूर आता है। वहां पे जो है जब आप बर चला रहे होते हो, कभी कभार ऐसा होता है क्योंकि हम बर को यूज करते हैं हड्डी को सेक्शन करने के लिए, अगर वहां पे जो है बर का एंगल हमने अपनी तरफ थोड़ा ज्यादा कर लिया, इस तरफ जो है सर्जन की तरफ ज्यादा कर लिया और हमें दिखता नहीं है, जिसकी वजह से हो सकता है हमें डायरेक्ट नर्व इंजरी हो जाए। देखिए परसेंटेज ऑफ इंजरी बहुत कम है कंपेयर टू द सक्सेस, लेकिन एक मरीज के दृष्टिकोण के हिसाब से वो काफ़ी जो है डेयरिंग चीज़ होती है, काफ़ी डरावनी चीज़ होती है, क्योंकि अगर आप सोचिए कि आपने एक्सट्रैक्शन करा लिया फॉर what ever reasons कि उसमें सड़न है या वो गाल काट रहा है जो भी कर रहा है, उसके बाद भी आपको यहाँ सुन लग रहा है या आपको ऐसा लग रहा है यहाँ चींटी दौड़ रही है, तो आपको बहुत प्रॉब्लमेटिक होता है, साइकोलॉजिकली बहुत जो है परेशान करता है। अब बात करते हैं कि ये कब तक चल सकता है। देखिए स्टडीज़ ने तो ये बोला है कि ये छः महीने तक लास्ट कर सकता है, लेकिन तीन से चार हफ्ते में यूजुअली स्पॉन्टेनियस रिकवरी हो जाती है। इसके लिए मैनेजमेंट के लिए हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ करते हैं, या तो हम न्यूरोबायन फोर्टे की हम टैबलेट्स देते हैं, कुछ मल्टीविटामिन सप्लीमेंट्स होते हैं जो हेल्प करते हैं नर्व रीजनरेशन में या नर्व हीलिंग में। अदरवाइज अगर बहुत सीवियर केसेस हैं तो हो सकता है हमें नर्व इंजेक्शन, न्यूरोबायन फोर्टे के इंजेक्शन भी देने पड़े। वो डिपेंड करता है केस दर केस, और आपको इस चीज़ में ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये जो है मोस्ट ऑफ द टाइम चला जाता है, इसमें कोई ज़्यादा चिंता की बात नहीं होती। आपको बस एक चीज़ का ध्यान रखना होता है कि आप अपने डॉक्टर से संपर्क में ज़रूर रहिए। इसमें बस आपको इस चीज़ का ध्यान ज़रूर रखना होगा कि आप वहाँ पे जब हील कर रहा हो तो वहाँ पे ज़बरदस्ती हाथ ना लगाएं, और जितने इंस्ट्रक्शंस आपको डॉक्टर ने दिए हैं उनका जो है बिल्कुल पालन करिए। तो ये था आज का episode. Please like share subscribe करिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि आपको इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिल जाए। अगर आप मेरे से संपर्क करना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे डायरेक्टली मत कॉल करिए, मैं हो सकता है बिजी हूँ और मैं पेशेंट्स देख रहा हूँ। मुझे व्हाट्सएप पे आप डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं जिसमें अपना नाम, अपना स्थान और अपनी समस्या के बारे में लिखिए। हो सकता है मैं थोड़ा टाइम ज़रूर लगाऊं आपको वापस रिस्पॉन्ड करने में, क्योंकि मुझे दिन के कम से कम कम से कम चालीस पचास मैसेज आते हैं, तो हो सकता है मैं आपको एग्जैक्टली सेम टाइम पे रिप्लाई नहीं कर पाऊँ। तो आज के लिए इतना ही, नमस्ते।